Hello students, welcome to World Student Scope. I am Shweta, your mathematics educator. So my dear students, हम अपनी अर्लियर क्लास में already chapter 2 linear equations in one variable start कर चुके हैं, जिसमें हमने सीख लिया था क्या linear equations in one variable है क्या, उससे रिलेटेड हमने इन इक्वेशन को सॉल्व करना भी सीखा था और उसी के ऊपर बेस्ड हमने एप्लीकेशन क्वेश्चंस भी किए थे, स्टेटमेंट क्वेश्चंस, राइट। तो वो हमने कुछ एग्जाम्पल किए थे। तो आज हम अब उसकी एक्सरसाइज स्टार्ट करने लगे हैं। तो let's start the exercise. Exercise 2.2। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसका क्वेश्चन 1 क्या है। Question 1 says if you subtract 1 by 2 किसमें से, from a number and multiply the result by 1 by 2, you get 1 by 8। मैंने क्या कहा था, स्टेटमेंट प्रॉब्लम को कैसे रीड करना है, इकट्ठा एक बारी में सब कुछ नहीं, आप उसको पार्ट्स में पहले रीड करो, उसको अपने माइंड में मर्ज करो, फिर समझो। सबसे पहले कहा है if you subtract 1 by 2 from a number, 1 by 2 minus करना किसी नंबर में से, हमें नहीं पता किस नंबर में से। एक बात तो ये वाली कह दी, दूसरी बात क्या कही है, and multiply the result by 1 by 2, यानी कि किसी नंबर में से जब 1 बाई 2 माइनस कर रहे हैं, जो आंसर आएगा उसको हम 1 बाई 2 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो फिर लास्ट में वो क्या कह रहा है, उसके बाद वो करने के बाद हमें रिजल्ट 1 बाई 8 मिल रहा है। तो सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप हम लिखते जाएँगे, फिर करेंगे। पहला स्टेप जो का है, if you subtract 1 by 2 from a number, हमें नंबर नहीं पता, जो चीज नहीं पता उसे कुछ तो एज्यूम करना पड़ेगा, तो हम मान लेते हैं वो नंबर कोई एक्स है। Let us assume, assume the number, क्या मान लें, कोई वेरिएबल मान लें, लेट वो है नंबर एक्स, ठीक है। हमने तो इतना मानना था, उसके बाद जो जो क्वेश्चन में कहा है बस वही वही करना है, हमें अपने आप से कुछ दिमाग नहीं लगाना। उस पर कहा है if you subtract 1 by 2 from a number, तो यहाँ लिखेंगे according to statement, according to question statement, क्या है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन स्टेटमेंट, कि अगर हम उस नंबर में से 1 बाई 2 सब्ट्रैक्ट करते हैं, नंबर में से 1 बाई 2 सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, यही लाइन है ना, if you subtract 1 by 2 from a number and multiply the result. अब यानी ये जो माइनस करके आया, अब हम माइनस तो नहीं हमें करना आएगा ना, एक्स में से तो और कुछ होगा नहीं, तो ये एक तरह से आपका रिजल्ट है। उस रिजल्ट को क्या कह रहा है, multiply the result by 1 by 2, यानी कि ये जो आया है इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, 1 बाई 2 से। इतनी बात कही है। उसके बाद क्या कह रहा है, you get 1 by 8, कि ऐसा करने से हमें क्या आंसर मिलेगा, ये आंसर हमें मिलेगा 1 बाई 8। ये क्वेश्चन में कहा था, जैसे जैसे बोला है हमने वो वो कर दिया, ठीक है।
अब क्या करना है इसके बाद, इसको सॉल्व करना है। हमने क्या कहा है, जब भी हमने इक्वेशन को सॉल्व करना है, Linear Equation को, जो हमारा वेरिएबल x है उसको अकेला करना है हमने, बाकी सबको उससे दूर कर देना है। तो दूर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले तो ये जो वन बाई टू एक्स्ट्रा है इसको हटा दें, तो x minus one by two को अभी ऐसे ही रहने देते हैं, इस टू को वहां ले जाते हैं। तो ये टू यहाँ डिवाइड में है, हमने क्या सीखा था कि जो ऑपरेशन है राइट हैंड साइड पे जाके ऑपोजिट हो जाएगा, अगर ये डिवाइड में है तो वहां जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी टू चला जाएगा ऊपर, एट रह गया नीचे। ठीक है जी। अब ये क्या हो सकता है, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, यानी कि x minus one by two is equal to one by four, इतना आ गया। इसको मैं यहाँ कंटिन्यू कर रही हूँ क्वेश्चन को, ठीक है। अब क्या होगा, हमने क्या कहा है, x को अकेला करना है, उसके साथ जो भी है उसको हटा दो। अब यानी ये माइनस वन बाई टू को भी हटाना पड़ेगा। अब ये माइनस वन बाई टू वहां पे x के साथ सब्ट्रैक्शन में है, तो राइट हैंड साइड आके एडिशन में हो जाएगा, x is equal to one by four plus one by two. ठीक है। अब कैसे निकलेगा x का आंसर, कैसे निकलेगा आंसर, हमने इन दोनों का एलसीएम, फोर और टू का एलसीएम हमें पता है ना, दोबारा निकाल के बता दूं, टू टू जा फोर, टू वन जा वन, फिर टू वन जा टू, टू वन जा, बस। तो ये क्या होता है हमारा एलसीएम, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन, टू टू जा फोर एलसीएम आ गया है ना, फोर एलसीएम आ गया। अब क्या करते हैं हम, जो एलसीएम होता है उसको हम इस डिनोमिनेटर से डिवाइड करते हैं, फोर को फोर से डिवाइड किया वन, और ऊपर वन को वन से मल्टीप्लाई करते हैं, प्लस टू टू जा फोर और वो वन के साथ टू मल्टीप्लाई होगा, क्या आ जाएगा देखो, वन वन जा वन, टू वन जा टू, ये आ गया। तो कितना हो गया टोटल, थ्री बाई फोर, यानी x की वैल्यू क्या आ गई है, थ्री बाई फोर। यानी कि वो जो नंबर हमारा था, उसने कहा था ना what is the number, so हम लिखेंगे so number is, so the number is, number is three by four. यही हमें पूछा था कि क्या है नंबर, ठीक है, ये क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था। क्लियर है सबको कैसे करना था ये? So please note it down. So move on to the, so अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखो क्या कहता है, the perimeter of a rectangular swimming pool is 154 metre, its length is 2 metre more than twice its breadth, what are the length and breadth of the pool. अब फिर से मैंने पूरा क्वेश्चन इकट्ठा पढ़ लिया, अब तो मुझे कुछ समझ नहीं आया, नहीं आया ना। क्या बोलती हूँ मैं हमेशा, कभी कोई स्टेटमेंट क्वेश्चन है उसको पार्ट्स में पढ़ो, फिर अपने दिमाग में उसको सेट करो कि क्या-क्या हमें दिया हुआ है, ठीक है। सबसे पहली लाइन है, जो फर्स्ट सेंटेंस है वो क्या कहता है, देखो पहले मुझे उसको रीड करना है और उसे समझना है।
Perimeter of a rectangular swimming pool is 154 metre. तो यानी कि सबसे पहले बात तो है कि मेरे पास एक रेक्टेंगुलर स्विमिंग पूल है। रेक्टेंगुलर कैसा होता है? जिसकी ऑपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, यानी कि ये length length equal, breadth breadth equal, opposite sides equal होती हैं। Four sided figure in which opposite sides are equal. तो यानी कि अगर ये लेंथ है तो ये लेंथ इक्वल, ये ब्रेड्थ है तो ये ब्रेड्थ इक्वल, ठीक है। इसका पेरीमीटर दिया हुआ है, है ना। पेरीमीटर गिवन क्या है हमें, हम लिखेंगे given perimeter of rectangular, rectangular swimming pool कितना है, 154 मीटर, ठीक है जी। ये तो पेरीमीटर है। उसके बाद का इट्स लेंथ, ये लाइन मैंने लिख ली, जो दिया था वो मैंने लिख लिया। अब आगे जो कहा है वो देखते हैं। Its length is 2 metre more than twice its breadth. क्या कह रहा है? Its length is 2 metre more, किससे मोर है? इसके ब्रेड्थ के ट्वाइस से। अब अगर मुझे कुछ ब्रेड्थ पता होगी, यहाँ पूरा ये तो दे रखा है पेरीमीटर। पेरीमीटर क्या होता है, हमने एक एग्जाम्पल भी किया था, याद है आपको? पेरीमीटर क्या होता है? ये चारों लेंथ्स का ये वाली साइड प्लस ये वाली साइड प्लस ये वाली साइड और ये वाली साइड, इन सब का सम होता है, है ना। इन सब की एडिशन, यानी कि पूरा का पूरा उसको अगर हम स्टार्टिंग एज से लेके उसी एज पे हम मेजर करें तो वो उसका पूरा पेरीमीटर होता है, राइट। अब देखो हमें यहाँ पे कहा है कि लेंथ दी है कितनी, कि वो 2 मीटर ज्यादा है, किससे ज्यादा है? उसके ब्रेड्थ के ट्वाइस से। तो अगर मुझे ब्रेड्थ पता होगी तभी तो मैं लेंथ बता पाऊंगी ना, क्योंकि लेंथ कह रहा है कि जितनी भी ब्रेड्थ है ना उससे 2 मीटर ज्यादा लेनी है। अब मुझे जब ब्रेड्थ ही नहीं पता तो मैं लेंथ कैसे लूं, क्योंकि जब मैं ब्रेड्थ लूंगी लेंथ उससे 2 मीटर ज्यादा लेनी है। तो जब ब्रेड्थ, लेंथ किसके ऊपर डिपेंडेंट है? ब्रेड्थ के ऊपर, है ना। लेंथ किसके ऊपर बेस्ड है? ब्रेड्थ के ऊपर। जब ब्रेड्थ नहीं पता तो वो मुझे अज्यूम करनी पड़ेगी। तो हम लेते हैं let the breadth of pool is x, x metre मान लिया, ठीक है। नहीं पता ना, अब जो हमें क्वेश्चन में कहा है उसके अकॉर्डिंगली लिखो। According to, according to question statement, according to question statement क्या है?
क्या है? According to question statement length क्या होगी? लेंथ इज इक्वल टू क्या है? लेंथ किसके इक्वल है? 2 मीटर मोर, यानी कि 2 ज्यादा होगी। किससे? ट्वाइस ऑफ इट्स ब्रेड्थ, यानी कि जो ब्रेड्थ है एक्स उसके ट्वाइस से, उसके डबल से। बात समझ आई कि लेंथ किसके इक्वल होगी? लेंथ का क्या आंसर होगा? ये तो ब्रेड्थ मानी थी हमने एक्स, और लेंथ क्या होगी? लेंथ कह रहा है कि जितनी भी ब्रेड्थ है उसका डबल करके उसमें 2 ऐड करना पड़ेगा, कि जितनी भी ब्रेड्थ है उसका ट्वाइस करोगे और उससे 2 मीटर मोर, मोर का मतलब क्या होता है? ज्यादा, तो 2 मीटर मोर करनी पड़ेगी ब्रेड्थ का ट्वाइस करके। ये हमने स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली कह लिया, ठीक है। तो यानी अब हमारे पास लेंथ की भी एक स्टेटमेंट आ गई और ब्रेड्थ की भी एक ही स्टेटमेंट आ गई कि ये ब्रेड्थ है एक्स मीटर और लेंथ है two x plus two metre, ठीक हो गया। अब पेरीमीटर क्या होता है रेक्टेंगुलर का? पेरीमीटर, पेरीमीटर क्या होता है? हमने क्या सीखा था पेरीमीटर? यहाँ से देखो, लेंथ, ये वाली लेंथ प्लस ब्रेड्थ, फिर प्लस में लेंथ प्लस में ब्रेड्थ, यानी कि इन चारों साइड्स का एडिशन सम पूरा पेरीमीटर होता है। पेरीमीटर यानी कि ये दो लेंथ और दो ब्रेड्थ ऐड होती हैं, तो यानी कि 2 लेंथ प्लस 2 ब्रेड्थ होती हैं, यानी कि 2 कॉमन लेके लेंथ प्लस ब्रेड्थ। ये आपने पढ़ा हुआ है कि पेरीमीटर का ये फॉर्मूला होता है, है ना, पेरीमीटर, ठीक है। तो अब हम लिखें कि पेरीमीटर क्या होता है, 2 लेंथ प्लस ब्रेड्थ, और ये हमें पहले ही क्वेश्चन में दिया हुआ है 154 मीटर, है ना, 154। अब एल और बी की वैल्यू हमने अप, हमारे क्वेश्चन के हिसाब से लेंथ और ब्रेड्थ क्या है, दिस इंप्लाइज 2 इंटू लेंथ की वैल्यू क्या है two x plus two plus breadth कितनी है x is equal to 154। इतनी बात आ गई समझ में, ठीक है। मैं ये बाकी का यहाँ कर रही हूँ, कितनी होगी यहाँ से ये 2, ये अब अंदर एक्स एक्स वाले ऐड कर दो, two x plus one x three x plus two is equal to one fifty four, यही होगा ना। अब देखो हमें क्या करना पड़ेगा, हमने क्या कहा है, जब भी हमें कोई लीनियर इक्वेशन सॉल्व करनी है तो हमें एक्स को अकेला करना है, उसके साथ जितने भी बैठे हैं बाकी के सारे नंबर्स उनको हटाना है। अब एक एक करके हटाना पड़ेगा। सबसे पहले तो ये जो ये वाला है इसको हटा दूं, ये है मल्टीप्लाई में, ये वहाँ जाके डिवाइड में, राइट हैंड साइड जाके ये डिवाइड हो जाएगा, यानी कि 154 अपॉन में 2 कितना बनेगा ये, three x plus two is equal to two seven जा फोर्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन, है ना, यही होगा। अब देखो, अब इस 2 को हटा दूँ यहाँ से, three x is equal to two यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे प्लस है, राइट हैंड साइड पे जाके माइनस, तो कितना हो गया three x is equal to seventy five. अब फिर अभी तो हमारा क्या है कि हमने x को अकेला करना है, x को बिल्कुल अकेला करना है। 3 अभी इसके साथ क्या है मल्टीप्लाई में, x right hand side, x is equal to seventy five upon में 3, क्योंकि वहां वो मल्टीप्लाई है यहाँ डिवाइड, ये हो गया 25, यानी x की वैल्यू आ गई 25। हमसे क्वेश्चन में पूछा था what are the length and breadth, तो लेंथ क्या हो जाएगी, अब इसके बाद आपने यहाँ लास्ट में लिखना है, ठीक है। लेंथ हो, x किसको माना था हमने, ब्रेड्थ को, यानी कि ब्रेड्थ आ गई, ब्रेड्थ कितनी आ गई 25 मीटर, और लेंथ क्या था, लेंथ की क्या वैल्यू थी टू एक्स प्लस टू, यानी कि टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव प्लस में टू, है ना, कितना हो गया ये ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी, फिफ्टी प्लस टू फिफ्टी टू, ठीक है। तो यानी कि बी आ गया 25 और लेंथ आ गया 52, ठीक है। ये आपका इसका आंसर हो गया, है ना। कुछ भी मुश्किल नहीं था, जस्ट आपको स्टेटमेंट को पढ़ना है, उसी को आपने अपनी कॉपी पे उतार देना है, अपना पेपर सॉल्व करोगे उस पेपर पे उसको उतारना है, कुछ नहीं करना, गिवन के अकॉर्डिंगली बस लिखते जाओ, उसके बाद उसको सोल्यूशन देना है, right. So please note it down. अब मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहता है, again the base of an isosceles triangle is four by three centimetre. First sentence क्या है, base of an isosceles triangle is four by three centimetre, the perimeter of triangle is four into two by fifteen centimetre, what is the length of either of the remaining equal sides. फिर क्या करेंगे हम स्टार्ट, फिर से क्या बात स्टार्ट करनी है हमने कि जो जो हमें दिया है उसको पहले वन वन स्टेप को हमने समझना है, फिर करना है, सब कुछ इकट्ठे में हमें कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो सबसे पहला सेंटेंस लिखा है the base of an isosceles triangle, तो यानी कि सबसे पहले तो मुझे आइसोसेलेस ट्राइंगल पता होगी तभी कुछ बात समझ पाऊंगी। क्या होती है आइसोसेलेस ट्राइंगल, सीखी है हमने सिक्स क्लास में ट्राइंगल्स के टाइप्स कौन कौन सी होती हैं ट्राइंगल्स, इक्विलेटरल ट्राइंगल जिसकी तीनों साइड, सबसे पहले तो ट्राइंगल ही बताओ, three sided closed figure, ठीक है, थ्री साइडेड क्लोज्ड फिगर, तीन टाइप सीखी थी mainly on the base, basis of sides. Equilateral जिसमें तीनों साइड्स आपकी इक्वल होती हैं, है ना। एक थी स्केलन जिसमें कोई भी साइड इक्वल नहीं होती, तीनों साइड्स की लेंथ अलग अलग है। एक थी आइसोसेलेस जिसमें ये दोनों ऑपोजिट साइड्स इक्वल हैं और ये अलग है। तो यहाँ पे हमें आइसोसेलेस ट्रायंगल की बात कही गई है, जहाँ पे ये वाली और ये वाली दोनों ऑपोजिट साइड्स इक्वल होंगी, बेस डिफरेंट होगा। बेस उसने दिया है कितना, फोर बाई थ्री सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर है, ठीक है। तो मैंने आपको बार-बार यही कहा है, जो जो गिवन है आप उस उसको लिखते जाओ, कुछ भी कंफ्यूजन नहीं होगी, कुछ भी क्वेश्चन में ऐसा नहीं आपको लगेगा कि हमें समझ नहीं आ रहा स्टेटमेंट में क्या दिया है, बस आपको जो जो दिया है वो वो लिखते जाओ, फिर आपको सोल्यूशन अपने आप दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है। सब कुछ इकट्ठा पढ़ के कि मुझे कहाँ से शुरू करना है कहाँ, वो ऐसा नहीं करना। जैसे जैसे गिवन है वो वो आप अपनी नोटबुक पे नोट करते जाओ, ठीक है। जैसे मैं अभी यहाँ नोट करती जा रही हूँ आपके सामने बोर्ड पर कि मुझे कहा था बेस ऑफ आइसोसेलेस ट्राइंगल इतना है, मैंने ये लिख लिया, एक आइसोसेलेस ट्राइंगल बना ली, बेस लिख दिया उसका, बेस का मतलब नीचे वाली साइड जो है फोर बाय थ्री सेंटीमीटर। अब वो कह रहा है कि perimeter of triangle is this. अब पेरीमीटर ट्राइंगल का क्या होता है, पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल, ट्राइंगल का पेरीमीटर क्या होता है? जैसे अभी हमने रेक्टेंगुलर का कहा था कि पेरीमीटर हमेशा क्या होता है, जितने भी फिगर की साइड्स हैं उन सबका सम होता है, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी ये तीन साइड्स हैं तो इन तीनों का सम पेरीमीटर होगा, ठीक है। वो हमें दिया हुआ है कितना, four two by fifteen centimetre. इसको आप मिक्स्ड फ्रैक्शन को सिंपल फ्रैक्शन कर लो, फिफ्टीन फोर जा sixty, sixty plus two, sixty two by fifteen centimetre. ये तो लिखना आता है ना, मिक्स्ड फ्रैक्शन को कैसे चेंज करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, उसमें टू ऐड करते हैं, सिक्सटी टू बाय फिफ्टीन सेंटीमीटर, है ना, ऐसा ही लिखते हैं इसको। तो ये हो गया इसका पेरीमीटर, ठीक है। अब वो कह रहा है what is the length of either remaining equal sides. इतनी जितनी बात दी हुई थी वो तो मैंने लिख ली। अब वो कह रहा है कि ये वाली फोर बाय थ्री सेंटीमीटर इसकी ये वाली लेंथ है, पेरीमीटर इतना है, इन दोनों साइड्स की क्या वैल्यू, क्योंकि एक ट्राइंगल में इसकी भी कुछ लेंथ है, इसकी भी लेंथ है, तीनों लेंथ्स होंगी ना।
अब, अब ये देखो जितना लिखा उससे क्या क्या समझ आया। हमने ये कहा है कि आइसोसेलेस ट्राइंगल है तो ये दोनों साइड्स बराबर होती हैं, आइसोसेलेस ट्राइंगल है ना। तो आइसोसेलेस ट्राइंगल की जब दोनों साइड्स इक्वल हैं और हमें दी नहीं हुई है, हम अभी तक क्या करते आ रहे हैं स्टेटमेंट क्वेश्चंस में, अगर कुछ नहीं दिया तो कुछ ना कुछ तो उसको वेरिएबल एज्यूम कर लें। तो हमने मान ली कि ये वाली लेंथ एक्स है, ये एक्स है तो ऑब्वियसली ये भी एक्स होगी ना, क्यों? आइसोसेलेस ट्राइंगल की जो ऑपोजिट साइड्स हैं दोनों की लेंथ बराबर होती है, तो ये एक्स है तो ये भी एक्स ही होगी, है ना, एक्स ही होगी। तो इसका मतलब है एक्स एक्स है, तो क्या कहेंगे हम, पेरीमीटर, पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल ये है, तो यहाँ पे क्या होगा, इसको मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख रही हूँ, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन स्टेटमेंट जो है हमारा, अकॉर्डिंग टू, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बनेगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यानी कि x plus x plus four by three, perimeter क्या होगा, तीनों साइड्स का सम, तो क्या होगा x plus x plus four by three, है ना। तीनों साइड्स को मैंने ऐड कर दिया, वो किसके इक्वल होगा, हमारा ये जो पेरीमीटर होता है। पेरीमीटर कितना दिया क्वेश्चन में, सिक्सटी टू बाय फिफ्टीन। इतनी बात आ गई समझ। अब फिर से ये एक इक्वेशन बन गई है, वेरिएबल है, Linear Equation है, हमने क्या करना है, x का आंसर फाइंड करना है, है ना। अब क्या करना पड़ेगा, फिर वही जैसे हम हमेशा करते आ रहे हैं कि x को अकेला करना है, बाकी सारी चीजें राइट हैंड साइड ले जानी है। तो पहले हम इन x x को इकट्ठा कर लें, दो x है ना, इनको इकट्ठा करेंगे तो कितने होंगे ये टू एक्स। हटाना है इसको, इसको उस साइड ले जाओ, यहाँ पे ये प्लस हो रहा है, राइट हैंड साइड जाके माइनस हो जाएगा, माइनस का फोर बाई थ्री, है ना। मैं इसको यहाँ कंप्लीट कर रही हूँ क्वेश्चन को। Two x is equal to fifteen और थ्री का एलसीएम, फिफ्टीन और थ्री का फिफ्टीन होता है, मैं करके बता रही हूँ, थ्री, थ्री फाइव जा, थ्री वन जा, फाइव वन जा, फाइव वन जा, यानी कि इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन आ गई फिफ्टीन, एलसीएम आ गया फिफ्टीन। फिर क्या करते हैं हम, इसको डिनोमिनेटर को इस एलसीएम से डिवाइड करते हैं, जो आंसर आता है उसको उससे मल्टीप्लाई करते हैं न्यूमिनेटर से, ठीक है। Sixty two into one minus three से डिवाइड करो फिफ्टीन को, कितना आएगा फाइव, वो ऊपर उससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। Two x is equal to sixty two minus five four जा ट्वेंटी अपॉन में फिफ्टीन। अब कितना आएगा, two x is equal to, minus करो, सिक्सटी टू में से ट्वेंटी माइनस होंगे तो ये आएगा forty two by fifteen, right. अब यहां से एक्स की वैल्यू निकालो, X is equal to, हमने इस टू को हटाना है ना, टू यहाँ पे क्या है, मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, forty two by fifteen divide में आ जाएगा टू, टू टू जा फोर, टू वन जा one, x is equal to twenty one by fifteen. ठीक है, ये इतनी आ गई बात समझ में। तो ये आ गई x की वैल्यू, यानी कि इस लेंथ को हमने आंसर फाइंड किया ट्वेंटी वन बाई फिफ्टीन, तो ये भी ऑब्वियसली ट्वेंटी वन बाई फिफ्टीन होगी। यही आपको क्वेश्चन में पूछा था, find the length of either of the remaining equal side, ये दूसरी जो बाकी की बची हुई दो साइड्स हैं उसकी लेंथ क्या है, तो आप आंसर में लिखोगे द लेंथ ऑफ, आपने ना हमेशा आंसर जो लिखना है अपने क्वेश्चन के हिसाब से लिखना है, पेपर में बहुत अच्छा इसका आपका इम्पैक्ट जाता है। तो आपने आंसर में लिखना है the length of, the length of either of, either of remaining, remaining equal sides, equal sides is twenty one by fifteen. ठीक है जी, ये हो गया इसका आंसर। आ गया सबको समझ? सो अब इसको आप नोट कर लीजिए, फिर हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। So please note it down. So अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर। अब रीड करते हैं इसको, इसमें क्या बोल रहे हैं, sum of two numbers is ninety five. ठीक है, ओके, एक बात तो ये कही है, if one exceeds the other by fifteen find the numbers. ये तो सिंपल है, आई गेस सबको समझ आ गया होगा स्टेटमेंट कि दो नंबर हैं कोई, उनकी एडिशन दी हुई है कि वो नाइन्टी फाइव है, उन दोनों का सम नाइन्टी फाइव है। ये नहीं पता वो कौन कौन से, नाइन्टी फाइव तो कितने सारे दो नंबर्स को ऐड करने से मिल सकता है, नाइन्टी और फाइव भी हो सकता है, फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव भी हो सकता है, कौन से दो नंबर्स, फोर्टी फाइव और फिफ्टी भी हो सकता है, है ना। कितने ही ऐसे दो नंबर्स होंगे, वो नंबर तो हमें पता नहीं है। वो कह रहा है कि वो नंबर आप बताओ कौन से दो नंबर होंगे, पर उसके साथ एक और दूसरी कंडीशन दे दी, if one exceeds the other by fifteen. If one exceeds the other by fifteen का क्या मतलब है कि एक जो है दूसरे से फिफ्टीन एक्सीड करता है, फिफ्टीन ज्यादा है, एक नंबर जो है दूसरे नंबर से फिफ्टीन ज्यादा है, ये कंडीशन दे दी, फिर तो हम निकाल ही सकते हैं। तो हम क्या कह सकते हैं, लेट द, लेट अस एज्यूम कर लो, लेट अस एज्यूम लिख लो, ठीक है, let us assume, assume The first number, first number उसको क्या मान लिया आपने, x। तो दूसरा क्या हो जाएगा, the other number. Then according to question, according to question लिखोगे कि हमारे क्वेश्चन में दिया है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या हो जाएगा, अदर नंबर। एक अगर x है दूसरा क्या हो जाएगा, उसने कहा है ना कि दूसरा जो है पहले से 15 ज्यादा है, तो x प्लस 15। ठीक है, नंबर आ गए। अब हमें दिया है कि sum of these number, so x plus x plus 15 is equal to 95। ठीक है, हमें क्वेश्चन में यही कहा है दोनों का जब सम कर दोगे नंबर्स का वो 95 आएगा। अब यहाँ से फिर वही एक Linear Equation बन गई, बन गई Linear Equation। Linear Equation बन गई तो उसको कैसे सॉल्व करना है, वही वेरिएबल एक साइड बाकी दूसरी साइड, इन दोनों को ऐड कर लो, ये एक एक्स और टू टाइम्स एक्स है तो यानी टू एक्स हो गए, इज इक्वल टू ये 15 यहाँ प्लस हो रहा है उधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस का 15, two x is equal to ninety five minus fifteen eighty, x is equal to ये 2 यहाँ मल्टीप्लाई है वहाँ जाके डिवाइड, ये आ गया 40। तो यानी कि x आ गया 40, एक नंबर हमने माना था x और अदर ये फर्स्ट नंबर हो गया और सेकंड, सेकंड नंबर क्या हो गया, x प्लस 15 था वो कितना हो जाएगा 40 प्लस 15 कितना हो गया ये 55, यानी कि एक हो गया 40 एक हो गया 55। अब देख लो दोनों को ऐड करते हैं, जो 40 और 55 को 95 ही बनता है, आपका आंसर भी वेरीफाई हो रहा है, दोनों का सम 95 आ रहा है। ये तो बहुत सिंपल था, है ना। तो आप इसको अब नोट कर लो, फिर हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं उसमें कैसी स्टेटमेंट दी है, ठीक है। सो नोट कर लिया, अब हम देखते हैं हम next question. Let's see, two numbers are in the ratio five is to three. दो नंबर हैं वो फाइव इज टू थ्री की रेशियो में है। If they differ by 18 what are the numbers? Again it's very simple, है ना। ऐसा ऐसा क्वेश्चन आपको याद है, हमने एक एग्जाम्पल में भी किया था, दो नंबर्स हैं पर पता नहीं है वो क्या है, है ना। उनकी रेशो दी है कि वो फाइव इज टू थ्री की रेशो में है। तो अगर हम मानते हैं let us assume the numbers, assume the numbers, वो नंबर्स क्या होंगे, नंबर्स क्या होंगे? According to, according to question, according to question, according to question जब एज्यूम कर रहे हैं हम तो क्या होंगे वो फाइव इज टू थ्री की रेशो में है। पूरा एग्जैक्ट फाइव और थ्री नहीं है कि एक नंबर फाइव है और थ्री, आप कह दो कि एक फाइव है और एक थ्री है, उस रेशो में है तो हम मानेंगे फाइव एक्स और दूसरा थ्री एक्स, ठीक है। क्योंकि आप ये देखो फाइव और थ्री की रेशो में, इसका एक और एग्जांपल देती हूं मैं। अगर मैं लिख दूं ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और लिख दूं फिफ्टीन, ये दो नंबर है। अब इसको आप कैंसिल करो, फाइव फाइव जा फाइव थ्री जा, यानी दो नंबर फाइव इज टू थ्री की रेशो में है, ठीक है। एक एग्जाम्पल दिया मैंने कि अगर दो नंबर है ट्वेंटी फाइव और फिफ्टीन, हम ये कहें दोनों आपस किस रेशो में है, रेशो कैसे निकालते हैं हम हमेशा उनकी फ्रैक्शन बना के, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा, तो ये फाइव इज टू थ्री की रेशो में। ऐसे कोई भी दो नंबर हो सकते हैं जिनकी रेशो फाइव और थ्री ही बनेगी, ठीक है। तो इसलिए हमें नहीं पता कि यहाँ पे जैसे ये फाइव के टेबल पे कटा था, फाइव फाइव जा फाइव थ्री जा, ये फाइव था, एक्स की वैल्यू फाइव थी, और भी कोई हो सकती है, है ना, और भी कोई हो सकती है। अगर मैं लिख लूँ, सपोज करो यहाँ पे देखो, अगर मैं लिख लूँ फिफ्टीन और नाइन, दो नंबर मान लो, क्या हो जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन। अब भी ये फिफ्टीन और नाइन भी फाइव इज टू थ्री की रेशो में है। ऐसे तो बहुत सारे नंबर हो सकते हैं ना, वहां पे फाइव से कैंसिल हो रहे थे या थ्री से कैंसिल हो रहे हैं, यानी एक्स जो है वेरी करता जाएगा, कुछ भी हो सकता है ना एक्स, इसलिए हमने एज्यूम कर लिया कि ये फाइव और एक्स, फाइव एक्स और थ्री एक्स होगा। अब हम अपनी दूसरी कंडीशन अप्लाई करते हैं। दूसरी कंडीशन क्या दी है, if they differ by eighteen, दोनों का डिफरेंस एटीन है। So according to question again, according to question, इसका मतलब हो गया, मैंने इसको पूरा नहीं लिखा, आप इसको पूरा ही लिखेंगे। According to question five x minus three x is equal to eighteen. दोनों डिफर करने का क्या मतलब है, दोनों की सब्ट्रैक्शन एटीन है। क्लियर। अब देखो फाइव एक्स में से थ्री एक्स माइनस किए, two x is equal to eighteen. फिर से वही Linear Equation है, हमने एक्स को अकेला करना है, उसके साथ जितने भी नंबर्स बैठे हैं, चाहे वो एडिशन में है, सब्ट्रैक्शन में है, मल्टीप्लिकेशन में है, डिवीजन में है, उनको वहां से हटाना है, ठीक है। तो ये क्या होगा, x के साथ टू मल्टीप्लाई में वहां जाके क्या हो जाएगा, divide, x is equal to eighteen by two, x is equal to nine. Clear हो गया, ये x की वैल्यू नाइन आ गई। तो अब नंबर्स क्या होंगे हमारे, सो नंबर्स आर, Numbers are 5x and 3x. 5x से क्या बनेगा, 5 मल्टीप्लाई में 9, ये आ गया 45, और 3x से क्या बनेगा, फाइव, सॉरी 3 मल्टीप्लाई में 9, ये हो गया 27। एक नंबर आ गया 45 और एक आ गया 27। आ गया सबको समझ? बस क्वेश्चन के स्टेटमेंट को हमें रीड करना है और उसको अपने पेपर पे उतार देना है, बस, फिर कुछ भी मुश्किल नहीं है। आप समझ रहे हैं ना कैसे करना है इसको? तो आप अब इसको नोट कर लो ताकि अब हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। फिर हो गया नोट, अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट पार्ट। तो इस क्वेश्चन में रीड करो, देखो क्या कहते हैं। Three consecutive, three consecutive integers add up to 51, what are these integers? इसमें कुछ नहीं, एक ही कंडीशन दी है, three consecutive integers add up to 51। Consecutive का क्या मतलब है? ये एग्जाम्पल भी हमने किया था, इस वर्ड का क्या मीनिंग था? कॉन्टिन्यूस, है ना, लगातार। जैसे एक नंबर आ गया 4, तो अगला 5 और अगला 6 ही होगा। अगर एक नंबर 10 है तो अगला 11, उससे अगला 12 ही होगा अगर 3 नंबर हमें लेने हैं। ऐसे ही चाहे आप 100 ले रहे हो, अगर एक 100 है तो अगला 101, 102 ही होगा। कंजक्टिव नंबर्स का मतलब ये होता है लगातार आएँगे, ठीक है। अब हमारे क्वेश्चन के हिसाब से हमें नंबर ये पता नहीं है कौन से हैं, तो हम क्या करेंगे, let us assume the numbers, ठीक है, नंबर्स अज्यूम करते हैं। तो फर्स्ट नंबर क्या हो जाएगा, फर्स्ट नंबर हमने मान लिया x है। अगर एक x है तो दूसरा उसके बाद बिल्कुल नेक्स्ट लेना ना, जैसे मान लो ये 4 है, 4 से नेक्स्ट क्या होगा, 4 प्लस 1 करके तो 5 आएगा ना, तो क्या होगा सेकंड नंबर, सेकंड नंबर वो क्या हो जाएगा x प्लस 1। उसके बाद जो अगला 6 आएगा वो भी, उसमें भी एक और प्लस 1 करना पड़ेगा, यानी कि इसमें भी प्लस 1 करना पड़ेगा। थर्ड नंबर अगर हमें लेना है वो क्या हो जाएगा, x प्लस 1 प्लस में 1, या इसको आप कैसे लिख सकते हो, x प्लस 2। अब हमारे पास तीनों नंबर आ गए हैं, ये भी, ये भी और ये भी। नंबर 3 कहे थे कंजक्टिव, वो ले लिया। उसने आगे क्या बात बोली है कि वो ऐड होके 51 बनाते हैं, है ना। फिर हम लिखेंगे अकॉर्डिंग टू, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बनेगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्या कहा है उसने? तीनों नंबर्स का सम 51 है, यानी कि x का भी दूसरा नंबर हमारे पास x प्लस वन है, तीसरा नंबर x प्लस टू है। तीनों को जब ऐड कर देंगे तो क्या कह रहा है, क्या बनेगा? 51, वो हो गया 51। बन गई अब एक Linear Equation। फिर कैसे सॉल्व करना है हमने Linear Equation को? वेरिएबल को अकेला करना है, उसके साथ जितने भी नंबर बैठे हैं उनको हटा दो, उनको कहाँ ले जाएँगे? राइट हैंड साइड पे। तो पहले हम एक्स एक्स वालों को एक बार इकट्ठा कर लेते हैं। कितनी बार एक्स? 1 2 3, यानी कि 3 टाइम्स है, three x plus one plus two कितने हो रहे हैं ये? 3 is equal to 51। Three x is equal to fifty one minus का 3, ठीक है। तो अब ये 3 यहाँ प्लस में था, वहाँ जाके माइनस में, तो क्या हो जाएगा ये कितना हो गया ये 48। अभी क्या बाकी बचा है, x को अभी अकेला करना बाकी है, तो क्या हो जाएगा वो, यहाँ कर रही हूं मैं कंप्लीट, क्या हो जाएगा x is equal to 3 वहां मल्टीप्लाई में, यहाँ राइट साइड पे आके वो डिवाइड हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा x, 3 वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, यानी कि x आ गया 16। सो नंबर्स क्या हो जाएँगे अब, नंबर फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर क्या माना था हमने, x किसके इक्वल आ गया 16 के। सेकंड नंबर x प्लस वन था, यानी कि 16 प्लस वन सेवनटीन, एक नंबर आ गया ये वाला, एक आ गया ये, और थर्ड वाला, थर्ड नंबर कितना बनेगा, वो था x प्लस टू, क्या हो जाएगा, x की वैल्यू थी 16 और ये 2, 18। अब आपके पास कौन कौन से नंबर आ गए, 16, 17, 18, ये तीन नंबर आ गए। अब आप चेक भी कर सकते हो हमारी क्वेश्चन के साथ ये मैच कर रहा है, लगातार होने चाहिए तीन कंजक्टिव इंटीजर्स, इंटीजर्स भी है और कंजक्टिव भी है, लगातार है 16, 17, 18, कोई गैप नहीं है ना बीच में। आप इनको ऐड भी करके देख लो, एडिशन उसकी 51 ही आएगी। कर लो ऐड, 6 और 7 13, 13 और 8 21, 1, और ये इन ऐड करोगे 51 ही आ रहा है। तो आप जब भी कोई सॉल्व करोगे ना, वो वेरीफाई भी कर सकते हो आप, और वेरीफाई यहाँ ये हो रहा है कि ये हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है, है ना। तो आ गया अब आपको समझ कि जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट दी है उसको रीड करो, समझो, जो जो दिया है बस उसको लिखते जाओ, आपके सामने सारी स्टेटमेंट्स बन जाएंगी, बस उनको आपस में फिर सोल्यूशन ही तो देना है। जब आपने उसको नोट डाउन कर लिया जो जो गिवन है हमारे क्वेश्चन की स्टेटमेंट के अकॉर्डिंगली, सारा पढ़ के बस मिक्स नहीं कर लेना कि हमें कुछ समझ नहीं आया, जो दिया है बस उतारते जाओ, फिर आपके सामने सब कुछ स्टेप्स बने हुए होंगे, उनको बस सोल्व करना है, सॉल्यूशन फाइंड कर देना है। क्लियर है सबको? आ गई है यहाँ तक की बात समझ? तो ये आपको ये वाला चीज जो है अब रीड करना आ गया होगा कि कैसे हम, तो अभी आप जब इनको अपने हाथों से प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपको और अच्छे से। सो, मैंने अभी इस एक्सरसाइज के अभी सिक्स क्वेश्चंस किए हैं, सो that आप इनको ट्राई करें, आप अपनी प्रैक्टिस में लाएं, सो that कि हम जब इससे नेक्स्ट क्वेश्चंस करेंगे आपको और इजीली समझ आते जाएं। ठीक है, तो अभी आज के लिए आप इतना ही रिवाइज करेंगे, तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे next rest of the questions के साथ। Thank you.